आज में शेयर करने वाला हूँ कुछ ऐसे फॉंट्स जो तुमें बेटर थमनिल बनाने में मदद करेंगे जो लास्ट फॉंट दिखाने वाला हूँ वो मेरा फेवरिट है सारे फॉंट्स के लिंक दिस्क्रिप्शन में दिये गए है तो जा के चेक कर सकते हो लेट्स बिगिन फॉंट इस वांगार्ड ये फॉंट तुमने देखा रहेगा मैंने गई थमनिल्स में यूज किया है लोग उसे ऐसे इसे बी यूज करते है तुम उसे ऐसे भी यूज कर सकते हो इसके अंदर जब टेक्शल डालते हो तब ये फॉंट बहुत ही जादा अच्छा लगता है यहाँ पर मैंने उसको स्लैंड किया है सेम फॉंट को और उसके अंदर डाला है टेक्शल वो टेक्स्ट इफेक्ट का वीडियो तुमें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा The next font that we have is Beach Easy font ये कर्सिव वाला font है तो मैं कही पर अगर एक सटल टेक्स डालना है तो वहाँ पर ये font यूज हो सकता है ये underline यहाँ पर उसका नाम डालने पर आया है जैसे मैं उसका नाम backspace कर दूँ तो वो underline चले जाता है तुम कुछ भी लिख सकते हो इस text से अपने हिसाब से बहुत ही happy vibe देता है ये वाला font मैंने उस font को इस thumbnail में यूज किया है as you guys can see over here मैंने थोड़ा सा skew किया है उसको और ये thumbnail में it came out perfectly ये अगला font तुम meme reviews दूए कर ये में यूज कर सकते हो एक funny element की तरह इसको use कर सकते हो इसका नाम है high mount इसमें मैंने थोड़े से effects डाले या पर inner glow, inner shadow और एक drop shadow जिसे ये बहुत ही जादा अच्छा लग रहा है but normally भी without any effect this looks perfect so surely कोई funny video में next time तुम लोग ये वाला font ट्राइ कर सकते हो the next font that we have is a horror font जो तुम कोई भी एक suspense video में या horror video में use कर सकते हो इसका नाम है foul fee end तुम देख रहे हो red color का ये जो font है ये बहुत ही जादा horror लग रहा है जब इसके around elements और जादा आएंगे तो ये बहुत जादा stand out करेग और बहुत attractive लगेगा एक thumbnail में the best part above this font is ये ज्यादा जगा नहीं लेता है वो पतला रहता है vertically वो ज्यादा जगा कवर करता है which is good when you're making a thumbnail now the last font of this video जो मेरा एक favorite font है brick font ये kind of graffiti वाला vibe देता है एक thumbnail के कोने में तुम इसे ऐसे use कर सकते हो posters के लिए ये perfect font है anything comes out so nicely in this font कोई भी game को तुम यहाँ पर इस font से लिख सकते हो and it will look super good तो तुमें अगर ऐसा कोई ऐसा दम धीनचक लुक चीह है तो ये font तुमारे लिए एकदम perfect रहेगा सारे font scale link तुमें description में मिल जाएगे font वाले file पर double click करो तुमें वो photoshop में मिल जाएगा इस font को तुम कैसे use करते हो जरू मुझे बताना description में discord का भी link है वहाँ पर तुम अपने thumbnails पोस्ट कर सकते हो which I will review everyday on my live stream photoshop की जहाँ पर मैं live thumbnails बनाता हूँ everyday at 11.30 pm thank you so much for tuning in I'll catch you guys in the next video till then bye bye